नमस्कार, आप देख रहे हैं नाइन Tak Bihar. इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है, सिवान नगर परिषद के अध्यक्ष को हटाने का पटना हाईकोर्ट ने आदेश निरस्त कर दिया है। बताते चले और पुनः उन्हें ज्वाइन करने का आदेश दे दिया है। सिवान नगर सभापति सिंधु सिंह पर वित्तीय अनियमितता के आरोप में बर्खास्त सभापति को पद बर्खास्त किए जाने से संबंधित राज्य सरकार के आदेश को निरस्त करते हुए पच्चीस हजार रुपये का हाईकोर्ट ने जुर्माना लगाया है। राशि याचिकाकर्ता को दी जाएगी क्योंकि इस बीच उसने बड़ी मानसिकता प्रताड़ना झेली है। यह हाईकोर्ट का आदेश है। आपको बता दें कि न्यायाधीश चक्रधारी सिंह व न्यायाधीश मधुरे प्रसाद की खंडपीठ ने इस पर सुनवाई की पटना हाईकोर्ट ने और सिवान नगर परिषद अध्यक्ष सिंधु देवी द्वारा दायर रीट याचिका पर अपना फैसला सुनाया है। कोर्ट ने कहा कि यह याचिकाकर्ता ने जो स्पष्टीकरण जिलाधिकारी को दिया था उसे पूरी तरह से देखा ही नहीं गया। वह सिंधु सिंह को तत्काल प्रभाव से योगदान कराने का दिया आदेश। आपको बता दें कि चार करोड़ की जमीन खरीदारी घोटाले संबंधित मामले पर सिंधु सिंह की पर कार्रवाई हुई थी और उन्हें तत्काल प्रभाव से मुक्त कर दिया गया था, पद से मुक्त कर दिया गया था। तो इस वक्त की बड़ी खबर, सिवान नगर परिषद को के सभापति को बड़ी राहत हाईकोर्ट ने दी है और जो उनके निरस्तीकरण का जो आदेश था उसको हाई कोर्ट ने फिलहाल रद्द कर दिया है। आपको इस वक्त की बड़ी खबर हम बता रहे हैं, सिवान नगर परिषद से नगर परिषद के सभापति का निरस्तीकरण हुआ रद्द, पुनः योगदान कराने का दिया आदेश। तो इस वक्त की बड़ी खबर आप देख रहे हैं।